हरिओम, मैं योगाचार्य भारती, मेरे चैनल Shiv Yogini में आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी जानकारी दूँगी जो कि शायद ही आपको पता होगी। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पपीता यानी कि पपाया बहुत ही ज़्यादा स्वास्थ्यवर्धक होता है और हमेशा से इसे खाने की सलाह दी जाती है कि पपीता खाते हैं तो हम हम हमेशा स्वस्थ रहते हैं। लेकिन देखिए, पपीता स्वास्थ्यवर्धक तो है इसमें क्योंकि बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं और एक अच्छा फ्रूट माना जाता है और किसी भी मौसम में यानी कि बारह महीने में आपको हमेशा ये मिलता रहता है, हमेशा उपलब्ध हो जाता है इजीली और पपीता बहुत ही अच्छा स्वास्थ्य की दृष्टि से माना जाता है। लेकिन कुछ ऐसी बीमारियाँ भी हैं, कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स भी हैं और कुछ ऐसी स्थितियाँ भी हैं जिनके अंतर्गत आपको पपीता नहीं खाना है, जो कि आपको हानि भी पहुँचा सकता है। तो आइए जानते हैं कि आखिर वह कौन-कौन से लोग हैं जिनको पपीता नहीं खाना चाहिए, यानी कि कौन सी बीमारी या फिर कौन सी स्थिति में आपको पपीता नहीं खाना है। तो देखिए, पपीता स्वास्थ्य की दृष्टि से जैसे कि बहुत अच्छा होता है और पपीते के अंदर फाइबर होता है भरपूर मात्रा में, जो कि आपके पेट को रखता है बिल्कुल स्वस्थ, आपकी आंतों को रखता है बिल्कुल स्वस्थ। यानी कि पपीते के अंदर विटामिन्स भी होते हैं, फाइबर भी होता है, खनिज पदार्थ भी होते हैं, इसलिए स्वास्थ्य की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा अच्छा माना जाता है। और डायबिटीज़ वालों के लिए और जिनको हृदय रोग है यानी कि हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं उनके लिए, कैंसर के लिए और पेट के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है पपीता। लेकिन आखिर कौन-कौन सी ऐसी प्रॉब्लम्स हैं जिनमें पपीता नहीं खाना है, तो लास्ट तक बने रहिएगा और लास्ट तक इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, क्योंकि यदि आप इन बातों का ध्यान रखते हैं तो आप भी अपनी उन प्रॉब्लम्स में पपीता ना खा करके बहुत ही अच्छा करेंगे। तो देखिए, वजन घटाने में मददगार है पपीता, ये सभी जानते हैं कि विटामिन सी इसमें भरपूर मात्रा में होता है। लेकिन अब जानते हैं कि ऐसे कौन-कौन से लोग हैं जिन्हें नहीं खाना है। देखिए, सबसे पहले गर्भवती महिलाएं, ये सभी जानते हैं गर्भवती महिलाओं को पपीता नहीं खाना चाहिए क्योंकि यह गर्भाशय को ट्रिगर करता है। और वह क्यों करता है? क्योंकि जो पपीता होता है उससे प्रसव जल्दी होने की संभावना होती है। साथ ही साथ इसमें होता है पपैन, जो कि बहुत कम लोगों को पता होगा। पपीते के अंदर होता है पपैन, जो कि भ्रूण को सहारा देने वाली जो आपकी गर्भाशय की झिल्ली होती है उसको वह कमजोर करता है, जिससे कि आपका जल्दी प्रसव हो सकता है। इसीलिए गर्भवती महिलाओं को कभी भी उस दौरान पपीता नहीं खाना है। और जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा है कि हार्ट प्रॉब्लम्स जिन्हें होते हैं, यानी कि जिनको हृदय रोग होते हैं, उनके लिए पपीता बहुत ज़्यादा अच्छा माना जाता है। पपीता बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है हृदय रोगियों के लिए। लेकिन एक कंडीशन हृदय रोगियों की ऐसी भी है जिसमें कि आपको पपीते का सेवन नहीं करना है, जो कि आपके लिए हानिकारक हो सकता है। तो देखिए, यदि आप इरेगुलर हार्ट बीट की समस्या से पीड़ित हैं तो आपको पपीता नहीं लेना है। और साथ ही एक बात आपको बता दूं, यदि आपको ऐसी हार्ट से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो आपको सूर्योदय होने से पहले भी नहीं उठना चाहिए। तो यदि आपको इरेगुलर हार्ट बीट की समस्या है तो अभी आपने पपीता नहीं लेना है। और अब बात करते हैं हम थायराइड के बारे में। देखिए, यदि आपको हाइपोथायराइड की प्रॉब्लम है तो भी आपने पपीता नहीं खाना है। हाइपोथायराइड की प्रॉब्लम में भी आपको पपीता नुकसान दे सकता है, आपकी, आपके लिए हानिकारक सिद्ध हो सकता है, तो आपको पपीता नहीं खाना है। अब बात करते हैं कि लेटेक्स एलर्जी के बारे में। जिन जिन लोगों को भी लेटेक्स एलर्जी है उन्हें भी पपीता खाने से बचना है। तो देखिए, अगर आसपास आपके कोई भी ऐसे हैं जिन्हें लेटेक्स एलर्जी की समस्या है तो उन्हें पपीता नहीं खाना है, क्योंकि पपीते में होता है चिटिनेज, और चिटिनेज एंजाइम देखिए एक ऐसा एंजाइम होता है जो कि आपकी जो लेटेक्स एलर्जी आपकी उस लेटेक्स एलर्जी पर क्रॉस रिएक्शन कर देता है। और उस क्रॉस रिएक्शन का मतलब क्या होगा कि आपको छींकें आने लगेंगी, आपकी आंख से पानी बहने लगेगा, आपको सांस लेने में दिक्कत होगी, आपको खांसी आने लगेगी। इस तरीके की समस्याएं आपको हो सकती हैं यदि आप पपीता लेते हैं तो लेटेक्स एलर्जी वाले भी पपीता ना लें तो उनके लिए बेहतर रहेगा। और देखिए नेक्स्ट है आपका, अब बात करते हैं कि और कौन सी ऐसी प्रॉब्लम है जिसमें आपने पपीता नहीं खाना है। जिनको भी किडनी स्टोन की समस्या है, यानी कि गुर्दे की पथरी की समस्या है जिनको भी, या फिर शिकायत रहती है, वे ले, वे लोग भी पपीते का सेवन ना करें। वो इसलिए क्योंकि जो पपीता होता है उसके अंदर होता है भरपूर मात्रा में विटामिन सी। तो विटामिन सी होता है जिससे कि उसमें रिच एंटीऑक्सीडेंट भी हैं। और पथरी की समस्या में यदि आप इसे खाते हैं तो जो पपीता है वह आपका पथरी के रूप में आपके किडनी में जमा हो जाएगा, जो कि यूरिन के थ्रू भी पास आउट नहीं होगा। तो आपको यदि रहता है किडनी स्टोन तो भी आपको पपीता नहीं खाना है। तो दोस्तों, पपीता बहुत ही ज़्यादा स्वास्थ्यवर्धक होता है, लेकिन यदि आपको ये सभी प्रॉब्लम तो आपको पपीता नहीं खाना है, अवॉइड करना है। तो इसको ध्यान रखिएगा, यदि ये सभी आपके साथ सिचुएशन है या फिर ये सब प्रॉब्लम्स आपके साथ है तो आपने भी पपीता को नहीं खाना है, इसको अवॉइड करना है। और आप सभी इस बात का ध्यान ज़रूर रखिएगा, पपीते में भरपूर मात्रा में पोषक तत्व हैं, लेकिन ये जितनी प्रॉब्लम्स हैं आप इनमें ना खाएं और दूसरों को भी इसकी सलाह दें। आप सभी का मंगल हो, आप सभी खुश रहें, मुस्कुराते रहें। हरिओम।